नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको दो दिन पहले वीडियो बनाकर बताया था कि इसराइल ने अटैक किया है ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटी पर, जो नतांज में स्थित थी, और ये बहुत ही ज़्यादा बड़ा अटैक था। इसमें जो सेंट्रीफ्यूज थे, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं परमाणु हथियार बनाने में, उन्हें भारी डैमेज पहुंचा था। और इतना ही नहीं, इतना ताकतवर ये हमला था कि इससे जो नतांज के आसपास का सारा इलाका था वहां पर ब्लैकआउट भी हो गया था, यानी कि बिजली ही चली गई थी और अभी भी वहां पर पावर कट का सामना करना पड़ रहा है। स्थिति अभी भी दो दिन हो गए हैं, सुधरी नहीं है। और इस हमले के लिए ईरान ने इजराइल को जिम्मेदार ठहराया था। इजरायली मीडिया ने भी इस चीज़ को क्लेम किया था कि जी हाँ, हमारी जो मोसाद है उसी ने अटैक करवाया है। और जिस दिन ये हमला हुआ था ईरान ने उसी दिन कसम खाई थी कि वो इसका बदला ज़रूर लेकर रहेगा, और आज ईरान ने वो बदला ले भी लिया है। लेकिन जो ईरान ने बदला लिया है वो इजराइल से यहाँ पर नहीं लिया है, यह है इजराइल देश, वो लिया है काफ़ी दूर। दरअसल यहाँ पर उसने अपना बदला लिया है। यहाँ पर है ईरान, आप देख सकते हैं ऊपर, और ठीक यहाँ पर यूनाइटेड अरब अमीरात, और अमीराती पोर्ट पड़ता है यहाँ पर fujairah. fujairah में एक बताया जा रहा है कि जो इजराइल का एक कंटेनर शिप खड़ा हुआ था, मतलब कि जो ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल होता है, सिर्फ सामान इधर उधर ले जाने के लिए, और ये इजरायली ओन था, इजराइल का इसका मालिक था, और इस पर एक बड़ा हमला हुआ है। ये खबर किसने छापी है? ईरानियन मीडिया ने। स्क्रीन पर आप देखिए, आर्टिकल भी मैं आपको दिखा रहा हूँ। ईरानियन मीडिया ने बताया है कि ये fujairah में खड़ा था, इस पर एक मिसाइल अटैक हुआ है, और यहाँ तक कि इस शिप का नंबर भी बता दिया है ईरानी मीडिया ने। और ईरानी मीडिया के बाद ही धीरे धीरे मिडिल ईस्ट की जो दूसरी न्यूज एजेंसी थी उन्होंने भी इसे स्वीकारना शुरू कर दिया है। और यहाँ तक कि जो इजरायली मीडिया थी वो भी काफ़ी हद तक चुप रहा, लेकिन आखिरकार जब ये बात पूरी फैल गई उसके बाद उन्होंने भी स्वीकारा कि जी हाँ, अटैक हुआ है। हालांकि इंटरेस्टिंग चीज़ ये हुई कि ईरान ने अपना नाम नहीं स्वीकारा है इस हमले में। उन्होंने बस बताया कि एक कंटेनर था, उस पर हमला हो गया। अपना नाम इसलिए नहीं स्वीकारा क्योंकि उनकी परमाणु डील चल रही है वेस्टर्न देशों के साथ में। ऐसे में अगर वो खुलेआम नाम स्वीकारेगा तो उस पर फर्क पड़ सकता है। लेकिन उन्हें इजराइल को कुछ ना कुछ संदेश भेजना था, वो उन्होंने इजराइल को भेज दिया है कि आपके भी बहुत सारे शिप हैं जो हमारे आसपास से गुजरते हैं, हम उन्हें निशाना बना सकते हैं। लेकिन क्या इजराइल पर इससे फर्क पड़ेगा? तो देखिए, इजराइल पर तो किसी भी चीज़ का फर्क नहीं पड़ता, उसे जो करना है वो तो करेगा ही करेगा। अगर उसे लगता है कि दुनिया में कोई देश एंटी इजराइल एक्टिविटी कर रहा है तो वो उसे पहले ही जाकर खत्म कर देते हैं। हालांकि अब देखने वाली बात है क्या इजराइल इसका रिप्लाई देगा, क्योंकि हाल ही में क्या हुआ था, एक हफ्ता पहले इजराइल की एक शिप को निशाना बनाया गया था इसी इलाके में, और उसके रिप्लाई में इजराइल ने ईरानियन शिप को निशाना बनाया था खुले तौर पर। ऐसे में क्या इस बार भी ऐसा होगा या फिर इजराइल चुपचाप बैठ जाएगा, ये देखने वाली बात होगी। मैं इस मामले पर नजर बनाए रखूंगा, जैसे ही कुछ अपडेट आएगा तुरंत आपको वीडियो बनाकर सूचित कर दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching video.